दोस्तों, अगर आप एक क्रिएटर हैं और आप यूट्यूब वीडियो बनाते हैं और आपका Google AdSense है तो आपको भी इस तरह का जो है मेल एक आया होगा। यहाँ पर देख सकते हैं एक मेल आया हुआ है, site management in AdSense is changing. तो यहाँ पर कुछ चेंजिंग हुआ है, चलिए मैं उसके बारे में डिटेल्स में बताने का प्रयास करता हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ पहले किस तरह से Google AdSense में दिख रहा है। अभी देख सकते हैं रिसेंटली में कुछ इस तरह से लुक आ रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी साइट वगैरह अभी आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन वहीं पर यहाँ पर कुछ चेंजेज हुआ है और आपका अब जो है Google AdSense कुछ इस तरह से दिखने वाला है। यहाँ पर एक साइट्स का ऑप्शन ऐड होने वाला है और साइट्स का ऐड होने के बाद उसके बाद आप साइट्स को यहाँ पर मैनेज कर सकते हैं, सारा कुछ डिटेल्स देख सकते हैं। तो एक नया फीचर ऐड होने वाला है साइट्स का। अगर आपका यूट्यूब चैनल के अलावा कोई साइट्स वगैरह है तो साइट्स को ऐड करने के बाद आपको यहाँ पर साइट्स का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि ये बहुत ही जल्द हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है स्टार्टिंग 20 मार्च 2023 और 2023 से जो है ये स्टार्ट हो जाएगा। तो ये ज़्यादा कुछ खास अपडेट नहीं था, बस यही साइट्स के बारे में था कि आपका अगर साइट्स भी है यूट्यूब चैनल के अलावा तो आपको जो है साइट्स का ऑप्शन मिल जाएगा और आप अपने साइट्स को मैनेज भी कर सकते हैं वहाँ पर Google AdSense अकाउंट में। तो यही कुछ अपडेट था और भी बहुत सारे चेंजेज हुए हैं। तो जैसे जैसे धीरे धीरे अब मतलब समय मार्च 20 मार्च 2023 आएगा, उसके बाद से बहुत सारे चेंजेज होने वाले हैं। तो ये कुछ अपडेट थे, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो दोस्तों ऐसे ही इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि हमेशा आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल जाए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.